आज की कहानी एक 84 साल के आदमी के बारे में है जिसने कुछ ऐसा किया जिसकी वजह से उसका नाम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज किया गया। आखिर ऐसा क्यों और कैसे हुआ, जानेंगे आगे की कहानी में। कहानी शुरू होती है केनिया देश में, जहां गवर्नमेंट ने रेडियो के द्वारा ये घोषणा की है कि उनके पास एक कार्यक्रम है जिसे वो शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें अपने नागरिकों को वो मुफ्त शिक्षा देंगे और आवश्यकता अनुसार जन्म प्रमाण पत्र लाना होगा। इसके बाद ये खबर वायरल हो गई। अपने बच्चों को प्राथमिक विद्यालय में दाखिला दिलाने के लिए माता पिता की भीड़ उमड़ पड़ी। इस मौके पर वहाँ कुछ अनोखा हुआ। छोटे बच्चों के सैलाब में एक बूढ़ा आदमी भी था जो वहाँ खुद दाखिले के लिए आया था, जिसका नाम किमानी मुरुगे है। वो पढ़ने के लिए स्कूल आया है। उसकी मुलाकात यहाँ जेन से होती है, जो इस स्कूल की प्रिंसिपल है, और वहाँ एक टीचर है जिसका नाम अल्फ्रेड है। किमानी जेन को एक पेपर देता है जिसमें फ्री स्कूल एडमिशन की जानकारी है। जेन समझ जाती है कि किमानी यहाँ क्यों आया है। वो उसे समझाती है कि स्कूल सिर्फ छोटे बच्चों के लिए है, पर किमानी उसकी बात को नहीं मानता। वो कहता है कि उसने जो रेडियो में सुना वो ये था कि स्कूल सबके लिए फ्री है और ऐसा कहीं नहीं था कि ये सिर्फ छोटे बच्चों के लिए ही है। अल्फ्रेड ने किमानी की बात सुनी और कहा कि ये सब बेकार की बातें हैं, इससे बच्चों के माता पिता को ऐतराज़ होगा। अगले दिन स्कूल में पढ़ाई का पहला दिन शुरू होता है। जेन जब सभी बच्चों को पढ़ा रही थी तभी अल्फ्रेड वहां आता है और जेन को किमानी से बाहर मिलने के लिए कहता है। अल्फ्रेड बाहर किमानी को वापस घर लौट जाने के लिए कहता है। वो कहता है कि तुम्हें स्कूल में कभी नहीं लिया जाएगा। उसके पास school uniform, shoes, copy pencil होने चाहिए जो उसके पास नहीं है। अल्फ्रेड जानता है कि किमानी की हालत अच्छी नहीं है, तो वो कभी स्कूल में पढ़ने की चीज़ों को खरीद नहीं सकता। जेन किमानी से पूछती है कि वो इस उम्र में स्कूल क्यों जाना चाहता है। वो कहता है कि वो पढ़ना और लिखना चाहता है। जेन उसकी मदद करना चाहती है, पर वो मजबूर है। स्कूल के अधिकारी उसे इसकी इजाज़त नहीं देंगे क्योंकि उसके पास पहले से ही बहुत सारे बच्चे हैं। किमानी को हर बार रिजेक्ट कर दिया जाता है। वो हर बार दुखी होकर लौट जाता है। उसकी हिम्मत लोगों की बातों से टूटने लगी है, पर उसने मन में ठान लिया है कि वो स्कूल की ज़रूरत को पूरा ज़रूर करेगा। उसके पास कुछ मुर्गियां थीं जिन्हें वो बेचकर कुछ पैसे इकट्ठा कर लेता है। उसने बाजार से कुछ कपड़े खरीदे हैं और उन्हें अपनी फिटिंग के हिसाब से सिलता है। वो अपने पुराने जूतों को भी साफ कर लेता है और उन्हें स्कूल जाने लायक बना लेता है। अगले दिन किमानी स्कूल के लिए निकलता है। उसे उम्मीद है कि अब शायद वापस फिर से उसे भगाया नहीं जाएगा। उसने अपने आप को कॉपी, पेंसिल और स्कूल यूनिफॉर्म के साथ तैयार कर लिया। जब वो स्कूल के गेट तक पहुंचा तब उसे वहां अल्फ्रेड और जेन मिलते हैं। जेन को ये देखकर यकीन नहीं होता कि किमानी इतना ज़्यादा सीरियस है स्कूल आने के लिए। जेन उसकी मेहनत और हार ना मानने के गुण से प्रभावित होती है और किमानी को स्कूल में अंदर आने देती है। अल्फ्रेड उसे ऐसा करने से मना करता है और कहता है कि इससे उसके लिए परेशानी खड़ी हो जाएगी अगर वो उसे यहाँ पढ़ने देगी। पर जेन यहाँ किसी भी नतीजों की परवाह करे बगैर किमानी को स्कूल ले आती है। वो मानती है कि प्रिंसिपल होने के नाते वो इतना तो कर ही सकती है, आगे जो होगा देखा जाएगा। वो किमानी को क्लास में बिठाती है और ऐसा करके उसे भी खुशी का एहसास होता है।
वो एक अच्छे इंसान है और उसे अपने देश की शिक्षा के स्तर की परवाह है। जेन का पति चाहता है कि वो दोनों शहर जाकर बस जाएं और वहीं काम करें, पर जेन ऐसा करने से मना कर देती है। उसे यहाँ के लोगों की शिक्षा की चिंता है। वो उन्हें ऐसे छोड़कर नहीं जाना चाहती। किमानी क्लास में बच्चों से प्यार से बात करता है। वो इसकी परवाह नहीं करता कि बच्चे क्या सोचेंगे कि इतनी उम्र का बूढ़ा आदमी इतनी छोटी क्लास में पढ़ने आया है। वो बहुत कॉन्फिडेंट है और बच्चों में घुल मिल जाता है। आज पहली बार किमानी स्कूल आया था। उसे पेंसिल पकड़ना नहीं आता। जेन उसे देखकर समझ जाती है और उसे पेंसिल पकड़ने में उसकी मदद करती है। किमानी बहुत खुश है कि वो आज पहली बार कुछ लिखने की कोशिश कर पा रहा है। स्कूल की छुट्टी हो जाती है। सभी बच्चे और किमानी घर की ओर चल देते हैं। घर जाते हुए एक बच्चे का पिता किमानी को देखता है कि वो स्कूल से आ रहा है। वो अपने बेटे से इसके बारे में पूछता है। वो बताता है कि किमानी उसकी क्लास में पढ़ता है। उसे ये बात बिल्कुल भी पसंद नहीं आती कि कोई बूढ़ा इंसान स्कूल जाए। रास्ते में मिलने वाले लोग भी किमानी का मजाक उड़ाते हैं। वो देखते हैं कि किमानी स्कूल जाता है और उसने स्कूल के कपड़े भी पहने हुए हैं। घर आकर किमानी स्कूल में जो पढ़ाया गया उसकी प्रैक्टिस करता है। अचानक कोई उसके दरवाजे पर जोर से आवाज़ करता है और उसे धमकी देता है कि वो स्कूल ना जाए, क्योंकि स्कूल बच्चों के लिए है, उस जैसे बूढ़े इंसान के लिए नहीं। अगले दिन जेन सबको नंबर्स के बारे में सिखाती है, पर आज किमानी ठीक से पढ़ नहीं पा रहा है। वो रात के हादसे से परेशान है। वो अपनी पढ़ाई पर ध्यान नहीं दे पा रहा। उसे बोर्ड पर आकर लिखने को कहा जाता है। उसे अपने कानों से ठीक से सुनाई भी नहीं दे रहा। वो सुन और समझ नहीं पा रहा था कि जेन उससे क्या कह रही है। तभी अल्फ्रेड आता है और बच्चों की कॉपी चेक करता है। वो किमानी की तरफ आता है और देखता है कि पेंसिल की नोक खत्म हो गई है। वो उसे पास में रखे शार्पनर से पेंसिल को शार्प करने के लिए कहता है। जब वो पेंसिल को शार्प करने वाला होता है, अचानक उसे अपना बीता कल याद आने लगता है। कभी उसे गुलाम बनाकर रखा गया था। जब केनिया अंग्रेज़ों के अधीन था, उसे प्रताड़ित किया गया और पेंसिल को उसके कान में डाल दिया गया, जिससे उसे उस कान से सुनाई नहीं देता। जेन उसे बाहर लेकर जाती है और उसे पूछती है कि क्या हुआ, पर वो उसे कुछ नहीं बताता। अगले दिन किमानी जब स्कूल में बैठा हुआ था, बच्चे उसके हाथ में पहने कड़े के बारे में पूछते हैं। वो बताता है कि वो कभी गुलाम था और ये कड़ा गुलामों को एक नंबर के साथ दिया जाता था। वो सबको बीते हुए कल की कहानी सुनाता है और बच्चे इकट्ठा होने लगते हैं और वो सभी मिलकर अपने देश के लिए एक गीत गाते हैं। सभी बच्चे बहुत खुश हैं। ये देखकर अल्फ्रेड को बुरा लगता है। उसे यकीन है कि इससे ज़रूर कोई परेशानी खड़ी हो जाएगी। दिन बीतते गए और किमानी पढ़ाई में बेहतर होता जा रहा था। यहाँ तक कि किमानी के स्कूल जाने के बारे में रेडियो पर भी बताया गया। एक दिन स्कूल में कमाऊ नाम के बच्चे की लड़ाई हो जाती है। ये देखकर किमानी कमाऊ के पास जाता है और उसे मारता है। ये होता देखकर टीचर वहाँ दौड़ कर आते हैं और किमानी को ऐसा करने से रोक देते हैं। तभी वहाँ स्कूल काउंसिल से किप्रोटो नाम का एक आदमी आता है और वो ये सब कुछ देखकर गुस्सा करता है। वो सिर्फ स्कूल की लड़ाई से ही नाराज नहीं था, बल्कि वो किमानी के स्कूल में पढ़ने से भी नाराज़ है। किप्रोटो गुस्सा करता है और जेन को कहता है कि वो किमानी को स्कूल से निकाल दे और उसे बड़े बच्चों के स्कूल में भेज दे। जेन उसे समझाने की कोशिश करती है कि किमानी एक स्वतंत्रता सेनानी था और उसे एक मौका ज़रूर मिलना चाहिए। किप्रोटो यहाँ जनजातीय परेशानी के बारे में बात करता है कि केन्या आज़ादी से पहले दो भागों में बटा हुआ था। मरुगे जनजाति के लोगों ने आज़ादी के लिए लड़ना चुना, पर किप्रोटो जनजाति के लोगों ने अंग्रेज़ों के प्रति ईमानदारी को चुना। ये सुनकर किमानी को बहुत गुस्सा आ गया और वो कहता है कि किप्रोटो उस जनजाति से है जिनका केन्या को आज़ादी दिलाने में कोई योगदान नहीं था। उन्होंने हमेशा अंग्रेज़ों की प्रशंसा ही की थी और उनका साथ दिया और अपने ही लोगों को गुलाम बना दिया था। दरअसल केन्या को अंग्रेज़ों से आज़ादी 12 दिसंबर 1963 में मिली थी। जेन यहाँ किमानी को समझाती है। वो कहती है कि वो सब हालात आज़ादी से पहले के थे, अब सिर्फ एक केन्या है। वो कहती है कि किमानी ने शायद आज़ादी के लिए कभी लड़ा ही नहीं था, अगर सच में लड़ा होता तो अब तक वो मर चुका होता। ये सुनकर किमानी बताता है कि उसका एक परिवार था, उसकी एक पत्नी और दो बच्चे थे जिन्हें उसकी नज़र के सामने अंग्रेज़ों ने मार दिया। ये सुन जेन खामोश रह जाती है। जेन अभी भी किमानी की मदद करना चाहती है। वो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के ऑफिस मिलने आती है। वो उम्मीद करती है कि किमानी को स्कूल में पढ़ने दिया जाए और उसे स्कूल से निकाला ना जाए, पर कोशिश के बावजूद उसे निराश होना पड़ता है। मिनिस्टर को लगता है कि ये अवसर बच्चों के लिए दिया गया है ताकि वो बड़े होकर अपने देश केन्या को आगे बढ़ाने में मदद करें। जेन इस खबर को किमानी को देती है कि अगर वो अपनी पढ़ाई जारी रखना चाहता है तो किमानी को अब मजबूरन बड़े बच्चों के स्कूल में जाना होगा, जो यहाँ गांव में ना होकर शहर में है। अगले दिन किमानी को कई किलोमीटर पैदल चलकर शहर के स्कूल में जाना पड़ता है। उसके पास पैसे नहीं है कि वो बस में जा सके। शहर की भीड़ में वो बहुत पिछड़ा हुआ लगता है। शहर के स्कूल गांव के स्कूल से बिल्कुल अलग है। शहर के स्कूल के बच्चों में पढ़ाई की कोई इच्छा नहीं है और वहाँ का माहौल किमानी के बिल्कुल अनुकूल नहीं है। इसके अलावा वहाँ जो पढ़ाया जा रहा है वो किमानी के लिए बहुत ज़्यादा एडवांस है और उसने तो अभी थोड़े दिन पहले ही पढ़ना लिखना सीखा है। शहर से लौटकर आने के बाद वो जेन से मिलता है। वो कहता है कि वो वहाँ के स्कूल की एडवांस पढ़ाई नहीं पढ़ पाएगा और जेन से रिक्वेस्ट करता है कि वो स्कूल में उसे आने दे। वो सिर्फ पढ़ना सीखना चाहता है। वो यहाँ बताता है कि प्रेसिडेंट से उसे सालों पहले एक लेटर मिला था और वो उसे पढ़ नहीं सकता, इसलिए वो पढ़ना सीखना चाहता है ताकि वो उस लेटर को पढ़ सके। जेन किमानी की मदद करने के लिए किप्रोटो से बात करती है और उसे रिक्वेस्ट करती है कि वो किमानी को स्कूल में आने दे, पर किप्रोटो इस बात के लिए नहीं मानता। ये जानकर किमानी बहुत दुखी होता है और वहाँ से चला जाता है। अगले दिन स्कूल में किमानी आता है। वो बच्चों को आज अलविदा कहने आया है। ये सब देखकर जेन भावुक हो जाती है और किमानी को स्कूल में वापस आने देती है, पर वो यहाँ एक स्टूडेंट की तरह नहीं आएगा, बल्कि वो एक साथी के रूप में आएगा जो बच्चों का मनोरंजन किया करेगा। ये सुनकर किमानी के चेहरे पर मुस्कुराहट आ जाती है। अब किमानी बहुत मशहूर हो गया है। अलग अलग देश के रिपोर्टर किमानी का इंटरव्यू लेना चाहते हैं। वो जानना चाहते हैं कि दादाजी की उम्र में वो प्राथमिक शिक्षा ले रहे हैं और इस इंटरव्यू की वजह से वो दुनिया भर में फेमस हो गए। किमानी की एक ऐसी छवि बन गई जो दूसरों को मोटिवेट करती है कि इंसान को बुरे हालातों में भी हार नहीं माननी चाहिए। यहाँ जेन भी लोगों की नज़र में आ जाती है, जिसने किमानी को पढ़ने का मौका दिया। ये खबर हर तरफ फैल गई और इससे एक समस्या पैदा हो गई। बच्चों के माता पिता को ये सब कुछ पसंद नहीं आ रहा था। वो जेन को नापसंद करने लगे। उन्होंने इसका गुस्सा स्कूल में जेन पर निकाला। वो उस पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि वो ये सब कुछ सिर्फ इसलिए कर रही है ताकि वो फेमस हो जाए और उसका फ़ायदा हो। यहाँ किप्रोटो स्कूल में आता है और जेन को डांटता है। वो उसे उसका डिसीजन बदलने को कहता है। किप्रोटो बार बार किमानी की जनजाति के बारे में बात करता है। जेन उसे समझाती है कि उसे भूल जाना चाहिए कि पास्ट में क्या हुआ था। किप्रोटो लगातार उस पर गुस्सा कर रहा था, पर जेन अपना डिसीजन नहीं बदलना चाहती। वो चाहती है कि थोड़ा थोड़ा ही सही पर किमानी ज़रूर पढ़े। एक दिन जेन के पास एक कॉल आता है। कोई उसे धमकी दे रहा है। वो कहता है कि किमानी को स्कूल में अलग से पढ़ाकर वो उसकी मदद कर रही है, इसका नतीजा अच्छा नहीं होगा और वो यहाँ अकेली रहती है। अगले दिन स्कूल में कुछ लोग आते हैं। वो जेन के काम से बहुत खुश हैं। तभी वहाँ खड़ा एक आदमी जेन को धमकी देता है। वो कहता है कि उसे पत्रकारों से किमानी के इंटरव्यू के लिए जो पैसे मिले थे वो उसे चाहिए, पर कभी किसी ने कोई पैसे नहीं दिए थे। इन सब से वो डर जाती है और अपने पति को घर आने के लिए कहती है। ये सुन चार्ल्स भी डर जाता है और घर लौट आता है। उसके पास एक कॉल आता है। वो जेन और चार्ल्स के बीच में परेशानी खड़ी करना चाहता है। वो कहता है कि तुम्हारी वाइफ तुम्हारी गैर हाजिरी में किसी और के साथ रहती है, और फोन कट जाता है। वहीं कमाऊ के पिता को दिखाया जाता है। वो यहाँ किमानी को स्कूल जाने से रोकने के लिए आया है। वो उसे धमकाता है और वो उस पर इल्ज़ाम लगाता है कि उसने पत्रकारों से इंटरव्यू के लिए पैसे लिए हैं। वो उससे अपने हिस्से के पैसे मांगता है। किमानी मना करता है कि उसके पास कोई पैसे नहीं है। कमाऊ का पिता कई लोगों को इकट्ठा करता है और उनसे वो स्कूल पर अटैक करवाना चाहता है। स्कूल पर अटैक करने के लिए कई लोग पहुंच भी जाते हैं। ये सब होता हुआ किमानी देख लेता है। क्योंकि उसके जीवन का बड़ा हिस्सा स्वतंत्रता की लड़ाई में गुजरा था, वो उन लोगों को मारना शुरू करता है और आसानी से मार भगाता है। वहीं कमाऊ जो किमानी को अच्छा नहीं समझता था, अब उसे किमानी में रुचि होने लगी है। किमानी कमाऊ को नंबर को सही ढंग से लिखने का तरीका सिखाता है, जिससे कि वो उसे याद रहे। इससे पहले वो अक्षरों को उल्टा लिखा करता था। किमानी उसका कॉन्फिडेंस बढ़ाता है कि वो एक अच्छा स्टूडेंट ज़रूर बनेगा। दरअसल शब्दों या नंबर को उल्टा लिखने को मिरर राइटिंग कहते हैं। इसमें अगर बच्चे को बिंदु को जोड़कर लिखना सिखाया जाए या कोई इमेज जो उस नंबर से मिलती हो उसकी कल्पना कर प्रैक्टिस करवाया जाए तो ये ठीक हो सकता है। पर ये डिसलेक्सिया नहीं है। डिसलेक्सिया वो होता है जिसमें शब्दों की पहचान और उसको कैसे बोलना है वैसा करने में बच्चा असमर्थ होता है। कहानी आगे बढ़ती है। अगले दिन जेन को मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन से लेटर आता है। ये उसका ट्रांसफ़र लेटर है। उसे बहुत दूर तुर्काना गांव में भेजा जा रहा है, जो उसके घर से बहुत दूर है, जिससे वो अपने पति से भी और दूर हो जाएगी। ट्रांसफ़र के बारे में जेन बताती है। चार्ल्स उसे रिजाइन करने को कहता है। जेन अपनी जॉब नहीं छोड़ना चाहती। ये सुन चार्ल्स मान लेता है कि उसकी वाइफ का सच में कहीं अफेयर चल रहा है। जेन को दुख है कि चार्ल्स उसकी शिक्षा के प्रति उसकी मंशाओं को नहीं समझ रहा है। वो जेन पर विश्वास करने की बजाय लोगों के लगाए हुए आरोपों पर विश्वास कर रहा है। जेन अपने ट्रांसफ़र की ये खबर किमानी को देती है कि वो जल्द ही चली जाएगी। किमानी उसके साथ जाना चाहता है, पर जेन ऐसा करने से उसे मना करती है। वो नहीं चाहती कि उसके लिए अब कोई नई मुसीबत खड़ी हो जाए। जेन कल किमानी को स्कूल में फेयरवेल के लिए आने को कहती है। अगले दिन फेयरवेल होता है। उसके जाने की खबर से बच्चे बहुत उदास हो गए हैं, पर वो अपनी चहेती टीचर के लिए कुछ गिफ्ट्स लाए हैं। पर उस दिन किमानी स्कूल नहीं आता। वो दूर से फेयरवेल को होते हुए देखता है। बाद में किप्रोटो स्कूल में अनाउंस करता है कि वो स्कूल में नई प्रिंसिपल लेकर आएगा, जो जेन की जगह यहाँ काम करेगी। ये सुन बच्चे और टीचर निराश हो जाते हैं। कोई भी इस खबर से खुश नहीं है। कुछ समय बाद एक नई प्रिंसिपल आती है। सभी माता पिता उसका खुशी से स्वागत करते हैं, पर बच्चे प्रिंसिपल का स्वागत नहीं करते। वो खुश नहीं हैं। उन्होंने स्कूल का दरवाज़ा बंद कर दिया और पत्थर फेंकने लगे। ये होता देख प्रिंसिपल वहाँ से चली जाती है, क्योंकि वो ऐसे बच्चों को नहीं पढ़ाना चाहती। वहीं किमानी कुछ अलग करता है। उसके पास बस में जाने के पैसे नहीं हैं, इसलिए वो गाड़ी वाले को अपना पालतू जानवर दे देता है, ताकि वो शहर में जाकर मिनिस्टर ऑफ एजुकेशन और चेयरमैन से मिल सके और अपने अधिकारों के लिए लड़ सके। किमानी वहाँ पहुँच जाता है। वो इंतज़ार करता है, पर वो ज़्यादा इंतज़ार नहीं करना चाहता। वो सीधा चेयरमैन के कमरे में चला जाता है। किमानी इतना फेमस हो चुका था कि उसे देखते ही सब लोग पहचान गए हैं। वहाँ किमानी ने उन्हें केन्या के स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास के बारे में याद दिलाया। वो ये भी बताता है कि आज़ादी से पहले यहाँ इंग्लैंड की रानी की तस्वीर लटकी हुई थी। उसकी बातें सुनकर सब लोग शांत हो जाते हैं। किमानी अपनी शर्ट उतारना शुरू करता है। वो उन्हें जख्मों के निशान दिखाता है जो उसे आज़ादी की लड़ाई में अंग्रेज़ों से मिले हैं। वो कहता है कि उसने और उस जैसे कई लोगों ने आज़ादी के लिए कुर्बानियाँ दी हैं ताकि आज की पीढ़ी गुलामी में ना जिए। इसके अलावा वो उन्हें गुस्सा करता है कि वो जेन के साथ भी बुरा कर रहे हैं, जो आज की पीढ़ी को पढ़ाने के लिए संघर्ष कर रही। वो उनसे रिक्वेस्ट करता है कि जेन को उसके पुराने स्कूल में भेज दिया जाए। इसके बाद किमानी वहाँ से चला जाता है। एक दिन किमानी स्कूल में फिर से जाता है। उसे कुछ बदलने की उम्मीद नहीं थी, पर उसके किए गए संघर्ष के कारण उसके हालात बदल गए। जेन स्कूल में वापस आ गई थी। किमानी और सारे बच्चे जेन को देखकर बहुत खुश हैं, क्योंकि अब वो यहाँ हमेशा के लिए वापस आ गई है। कुछ दिन बाद किमानी स्कूल में आता है। उसके हाथ में एक लेटर है।
वो पढ़ना और लिखना सीख गया है, पर अभी भी वो उस लेटर को ठीक से नहीं पढ़ पा रहा है। उसमें कुछ शब्द हैं जो उसके लिए मुश्किल हैं। वो आखिर में जेन और एल्फ्रेड से उस लेटर को पढ़ने और समझने की कोशिश करता है। एल्फ्रेड लेटर को पढ़ना शुरू करता है। वो लेटर सालों पहले किमानी को केनिया के प्रेसिडेंट ने दिया था, जिसमें वो किमानी को शुक्रिया अदा करते हैं क्योंकि उसने देश के लिए कुर्बानियां दी हैं, अंग्रेज़ों द्वारा उस पर किए गए अत्याचारों को सहा है। उसमें उन जगहों के बारे में भी लिखा है जहां उसे बंदी बनाकर रखा गया था। जेन और एल्फ्रेड को महसूस होता है कि जो भी कुछ किमानी ने सहा है वो कोई मजाक नहीं है। सालों तक कैदी बनकर रहना और उस पर अत्याचार सहना, यहाँ तक कि देश के लिए अपने परिवार को कुर्बान कर देना, ये सब बातें जेन की आंखें नम कर देती हैं। और ये सब सुन किमानी चैन की सांस लेता है, जैसे वो अपनी मंजिल पर पहुंच गया हो। किमानी का 84 की उम्र में शिक्षा लेना ये दुनिया के लिए चर्चा का विषय बन गया। गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में किमानी का नाम दर्ज किया गया, एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जिसने इतनी बड़ी उम्र में प्राथमिक शिक्षा के लिए स्कूल गया। दरअसल किमानी ने स्कूल 2003 में ज्वाइन किया था और 2005 में किमानी ने जीवन में पहली बार हवाई यात्रा की। मुफ्त प्राथमिक और माध्यमिक शिक्षा के महत्व पर यूनाइटेड नेशंस वर्ल्ड समिट को संबोधित करने के लिए न्यूयॉर्क शहर बुलाया गया था, ताकि वो नई पीढ़ी और अपने जैसे लोगों को स्कूल जाने के लिए प्रेरित कर सकें। बूढ़ा होने पर शिक्षा लेना कोई आसान बात नहीं है, क्योंकि शरीर ठीक से काम नहीं करता, पर अगर आप पूरी शिद्दत से उसे करना चाहते हैं और पाना चाहते हैं तो ये नामुमकिन नहीं है। भले ही कम उम्र में शिक्षा लेने का अवसर ना मिला हो, फिर भी हार ना माने, शर्मिंदा भी ना हो, क्योंकि कभी भी कुछ भी सीखने के लिए देर नहीं होती। और ये कहानी यहीं ख़त्म हो जाती है। इस कहानी के बारे में अपने कमेंट्स हमसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक अपना और अपनों का ख्याल रखिए। बाय बाय दोस्तों।